Hello everyone, welcome to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, जो भी ये वीडियो देख रहा है, एक बार ज़रूर जो है 24 जनवरी को जो टीचर और छात्र गिरफ्तार हुए हैं उनके बारे में ज़रूर आप लोग सोचिएगा, क्योंकि ये प्रोटेस्ट जो है सभी लोगों के लिए किया गया था। यहाँ पे देख सकते हैं जो छात्र के परिजन हैं वो किस कदर अपनी जो है दुख और व्यथा को बता रहे हैं कि मैं जो है मजदूरी करता था और मैं अपने लड़के को जो है दिहाड़ी पे यहाँ पढ़ाने को जो है भेजा था, मुझे ये भी नहीं पता कि किस वो कोचिंग में पढ़ता था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे परिजन जो क्या-क्या बता रहे हैं। एक जो है यहाँ पे राजन के पिताजी हैं, उनके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। और ये जो ऋषभ रंजन जी इनके वकील हैं, इन्होंने क्या बताया है, जिसमें जो है टोटल छः शिक्षकों और सत्रह परिजनों को जो है प्राथमिक दर्ज केस की गई है, जिसमें से चार जो है जो है स्टूडेंटों को गिरफ्तार किया गया है। तो चलिए इसको हम लोग विस्तार से जान लेते हैं। जो भी लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, क्योंकि Exam store पल पल का अपडेट आपको देता रहता है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट स्टार्ट इट. तो गाइज यहाँ पे सबसे पहले मैं विवेकानंद कुमार को दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं, हम जो है पैसा कर्जा करके लाए थे सर, बहुत खर्चा हो गया, पंद्रह सोलह सौ बचा होगा, हमको पटना के बारे में कुछ भी नहीं पता है। इस पर भाई पर एकदम गर्व था, यानी इनके जो भाई थे उन पर इनको नाज था, गर्व था। कहते कहते विवेकानंद कुमार जो अट्ठाईस वर्ष की आंखों जो है डबडबा जाती हैं, यानी ये बिल्कुल जो है रोने लगते हैं। विवेकानंद वैसे तो झारखंड के गिरिडीह जिले के रहने वाले हैं, लेकिन इन दिनों पटना के पुलिस स्टेशन, जेल और कोर्ट के चक्कर लगा रहे हैं। होटल में काम करने वाले विवेकानंद अपनी सात हज़ार कमाई में से तीन हज़ार अपने भाई को जो है पटना भेज देते थे। उन्हें ये भी नहीं पता कि उनका भाई जो था किशन, पटना के किस कोचिंग संस्थान में पढ़ता है। उनके भाई को जो है पुलिस RRB-NTPC की परीक्षा व परिणाम की कथित धांधली के बाद जो है राजेंद्र नगर टर्मिनल पर छात्रों के हुए प्रदर्शन के बाद पकड़कर ले गई। उन्हें डर है कि जब ऊपर से ही केस नहीं हटेगा तो उनका भाई नौकरी लायक ही नहीं रहेगा। यानी अगर किसी की भी एक बार जो है पुलिस केस हो जाती है तो फिर उसको सरकारी नौकरी मिलने में दिक्कत हो जाती है। इस वजह से जो है विवेकानंद जो है काफ़ी परेशान है। कहीं कैरेक्टर पे दाग लग गया तो उसकी ज़िंदगी ही बर्बाद हो जाएगी। चौबीस जनवरी को जो है ये प्रदर्शन हुआ था, आप देख सकते हैं। पटना में RRB-NTPC की परीक्षा व परिणाम में हुई कथित धांधली के खिलाफ बीते सप्ताह चौबीस जनवरी को प्रदर्शन शुरू हुए। प्रतियोगी छात्रों ने जो है राजेंद्र नगर टर्मिनल पर लगभग छः घंटों तक जो है ट्रेनों की आवाजाही रोके रखी।
बाद में जो है देर रात पुलिस ने बल प्रयोग कर भीड़ को तितर-बितर किया, लेकिन प्रदर्शन अगले दिन भी नहीं रुका। इस दौरान राज्य के अलग-अलग हिस्सों में प्रदर्शन देखने को मिला एवं कुछ जगहों पे आगजनी भी देखने को मिली। उत्तर प्रदेश में भी कई जगहों पर छात्रों ने रेल रोकी। पुलिस ने छात्रों को रोकने के लिए लाठियां चलाई और प्रयागराज में लाज में घुसकर छात्रों को पीटने वाला वीडियो भी वायरल हुआ, आप लोगों ने देखा होगा। यहाँ आप देख सकते हैं गाइस कि पटना के भिखना पहाड़ी मोड़ पर हजारों की संख्या में छात्रों ने जो है RRB-NTPC के संशोधित परिणाम और ग्रुप डी परीक्षा में सीबीटी टू की परीक्षा लिए जाने के खिलाफ दिन भर प्रदर्शन किया। यानी जो ग्रुप डी में सीबीटी टू की एग्ज़ाम होने के लिए काफ़ी छात्रों ने जो है उसका विरोध किया। पुलिस ने शाम के वक्त बल प्रयोग करते हुए छात्रों को वहां से खदेड़ा। जवाबी कार्रवाई के तौर पर छात्रों ने जो है पुलिस बल पर रोड़े पत्थर बरसाए। चोट जो है दोनों तरफ के लोगों को लगी है। छात्र समुदाय की ओर से किए जा रहे इस प्रदर्शन का कोई चेहरा नहीं है, बावजूद इसके छात्र जो है पुलिस प्रशासन से भिड़ने को तैयार दिखे। साथ ही इस पूरे प्रदर्शन ने पूरे देश में एक और बात को जो है स्थापित किया कि बेरोजगारी कैसे एक बड़ा मुद्दा है और अलग-अलग सरकारें यानी राज्य और केंद्र इस मसले के समाधान को लेकर गंभीर दिखाई नहीं दिखती। इस संदर्भ में centre for monetary Indian economy की ओर से देश में बेरोजगारी के संदर्भ में दिए गए आंकड़ों से पता चलता है कि इस वक्त देश में बेरोजगारी अपने सर्वकालिक चरम पर है। देश में बेरोजगारों की संख्या पाँच करोड़ को पार कर चुकी है। सीएमआईई की माने तो इस वक्त देश में सिर्फ अड़तीस फीसदी लोगों को ही रोजगार मिल पा रहा है। बेरोजगारी दर जो है आठ फीसदी से भी अधिक का आंकड़ा छू रहा है। अब यहाँ देख सकते हैं इस प्रदर्शन में गिरफ्तार किए गए एक और छात्र राजन के पिता उमेश महतो कहते हैं, हम तो चार सौ रुपये तक का दिहाड़ी मजदूरी करने वाले मजदूर हैं। यानी जो राजन के पिता हैं उमेश महतो, वो जो है डेली दिहाड़ी करते हैं, जिससे उनको चार सौ रुपये मिलता है, कभी-कभी वो भी नहीं मिलता है। किसी तरह बच्चा को पढ़ा रहे थे, हाथ में भी चोट मेरे ही बच्चे को लगी थी। आप लोगों ने एक वीडियो देखा होगा कि जिसमें एक बच्चे के हाथ में से खून बह रहा था, तो वो बच्चा इन्हीं का है, दोनों हाथों में। लेकिन अब क्या कहें, वो सब बात कहने लायक नहीं है, जो हुआ सो हुआ, बस अब बच्चों का कल्याण हो जाए, सर्विस में कोई दाग न लगे। तो ये भी सोच रहे हैं कि केस रफा दफा हो जाए और किसी तरह मेरा बच्चा जो है घर वापस आ जाए और कोई भी केस ना हो।
महतो आगे कहते हैं उनका जो है एलडीसी में हो गया था, यानी उनके लड़के का एलडीसी में भी हो गया था, जो कि सारी प्रक्रिया हो चुकी है, टाइपिंग वगैरह हो चुका है, पहला और दूसरा परीक्षा भी हो चुका है, पूरा चांस है कि वह मेरिट में भी आ जाएगा। एसएससी सीजीएल्स का मेंस भी परीक्षा जो 29 जनवरी को था, इस चक्कर में ही छूट गया है। यानी इनका जो है आप देख सकते हैं कि एसएससी सीजीएल का मेंस भी लगा था जो कि 29 जनवरी का था, लेकिन अब गिरफ्तारी की वजह से इनका ये भी एग्ज़ाम छूट गया। हम तो प्रशासन से यही विनती करते हैं कि केस को ख़त्म कर दे। वैसे तो वो कुछ किया नहीं है, लेकिन फिर भी प्रशासन को कुछ लगता है तो उसको मुक्त कर दे। बच्चा से गलती हो गया है तो उसको माफ़ कर दें। अब यहाँ आप देख सकते हैं लखीसराय के रहने वाले उपेंद्र यादव जो 50 वर्ष के हैं और लड़के रोहित को भी पुलिस ने उक्त प्रदर्शन में सहभागी होने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया है। वे आगे कहते हैं, चावल और गेहूं घर से ही भेजते थे, थोड़ा बहुत हमारा खेती है, बाकी तेल मसाला और सब्जी वो यहीं से खरीद लेता था। पाँच साल से पटना में रह रहा था, हमको तो ये भी नहीं पता कि वो किस कोचिंग में पढ़ता था। अब रिजल्ट सब आने लगा तो ऐसा हो गया, सरकार से गुहार है कि उसे आगे के लिए मौका दिया जाए और केस ख़त्म कर दिया जाए। यहाँ पे देख सकते हैं कैरेक्टर को लेकर काफ़ी जो है परिजन यहाँ पे दिख रहे हैं, बिगड़ने का डर है, उन्हें डर जो है सताया जा रहा है। यहाँ हम आपको बताते चले कि किन्हीं सरकारी नौकरी के लिए जो है चरित्र प्रमाण पत्र अनिवार्य होता है। स्थानीय थानों और जिला प्रशासन की ओर से निर्गत इस प्रमाण पत्र पर बेहद सामान्य परिपाटी के लोगों का बहुत कुछ निर्भर करता है। चरित्र प्रमाण पत्र सरकारी नौकरी पाने के लिए एक अहम दस्तावेज है। इस तरह के मामलों के दर्ज होने के बाद सामान्य तौर पर पुलिस किसी को एकदम पाक साफ नहीं करार देती है। परिवार वाले इसी बात से डरे हुए हैं। तीनों परिजनों ने इस बात पर जोर देते हुए कहा और गुहार लगाई कि प्रशासन उन्हें दोषमुक्त कर दे और वे कहीं से गुनाहगार नहीं है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट पर कोई दाग न लग जाए। ये देख सकते हैं तीनों के जो है गार्जियंस यहाँ पे विवेकानंद कुमार, उमेश महतो और उपेंद्र यादव। यहाँ पे मैंने आपको बताया था जैसे कि छः कोचिंग संचालकों पर सत्रह लोगों पर जो है प्राथमिक केस दर्ज हुए हैं, जिसमें से चार छात्रों को ही गिरफ्तार किया गया है। ठीक है, क्या कहते हैं इनके वकील, इनको भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इस पूरे मामले में छात्रों की ओर से पक्ष रखे हुए एडवोकेट ऋषभ रंजन कहते हैं, देखिए इन सारे छात्रों को जो है 24 तारीख की रात राजेंद्र नगर टर्मिनल के आसपास से उठाया गया है और उन्हें पुलिस एयरपोर्ट थाना ले गई है। फिर वहां से उन्हें पत्रकार नगर थाने लाया गया। 25 तारीख को जो है एफआईआर फाइल की गई है और 26 तारीख को पुलिस ने छात्रों को रिमांड मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया। प्रावधान ये है कि यदि पुलिस किसी को हिरासत में लेती है तो उसे 24 घंटे के भीतर जो है मजिस्ट्रेट के सामने लाना होता है, लेकिन पुलिस ने ऐसा नहीं किया।
ऋषभ आगे कहते हैं, शनिवार सुनवाई के दौरान सरकारी वकील ने बेल का विरोध करते हुए कहा कि छात्रों ने हिंसा की है और संपत्ति का नुकसान किया है। सोमवार की भी सुनवाई हुई। हमारी दलील है कि ये पढ़ाई करने वाले मेधावी छात्र हैं, लेकिन आज भी सरकारी वकील ने बेल का विरोध किया है। बिहार पुलिस ने जिस तरह से प्रदर्शन करने वाले छात्रों पर मुकदमा दर्ज कराया है, उसके लिए सरकार की कड़ी आलोचना हो रही है। एक तरफ ये सब हो रहा है, लेकिन दूसरी ओर सत्ताधारी पार्टी का दावा है कि वह इन छात्रों के साथ मजबूती से खड़ी है। जनता दल यूनाइटेड के प्रवक्ता नीरज कुमार कहते हैं, छात्रों की बेल याचिका रिजेक्ट होना हमारे लिए भी चिंता का विषय है, लेकिन हम यह विश्वास दिलाना चाहते हैं कि न्याय की लड़ाई में हम उनके परिजनों के साथ खड़े हैं। निजी तौर पर मैं मानता हूं कि वे कहीं भी गुनहगार नहीं है। मैं अपने निजी और राजनीतिक हैसियत से जो है परिजनों से संवाद करके यह तय करने की कोशिश करूंगा कि उन्हें न्याय मिले। ठीक है, तो ये रहा जो मैंने आपको दिखाया। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको जो है इनसे सुन के परिजनों के दुख के बारे में आप लोग को पता चला होगा, और आप लोग से भी जो भी बन सके आप लोग प्लीज़ इनके बारे में कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।